हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो 20 साल पुराना घुटनों का दर्द, जकड़न, ये सब दूर भगाने का आज तरीका लेकर आए हैं, देसी तरीका, देसी जुगाड़। जैसा कि हमारी दादी नानी पहले ये तरीका अपनाती थी और मिनटों में, चुटकियों में दर्द को छूमंतर करती थी, और वही देसी तरीका हम लोग मेडिसिन खा लेते हैं, मेडिसिन चल गया है तो और तरीका भूलते जा रहे हैं। तो आज हम बताने वाले हैं घर के ही सामान से ये देसी तरीका जुगाड़ बनाना। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्याज ले लिए हैं और प्याज से ये हम सोल्यूशन दर्द वाला बनाएंगे। तो देखिए इस तरीके का जो उजला उजला सा प्याज है वो प्याज नहीं चाहिए हमें, चाहिए ये लाल वाला प्याज, क्योंकि यही प्याज हमारा जो है ना दर्द में बहुत ही काम आने वाला है। ये प्याज में पाया जाता है दोस्तों फास्फोरस की मात्रा बहुत ज़्यादा, तो इसीलिए ये जो लाल वाला प्याज होता है यही प्याज का हमें यूज करना है। तो यहाँ पे प्याज का छिलका उतार लिए हैं। प्याज का छिलका उतारने के बाद इसे पतले पतले स्लाइस में हमें कट लगा लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमें एक प्याज, एक घुटनों में एक प्याज काफ़ी है। तो देखिए ये प्याज में चार पीसेस बन गए हैं। तो चलिए चलते हैं गैस चूल्हे के पास, गैस को जला लेना है। और यहाँ पे चाहिए आप लोगों को तो तावे पे भी इस तरीके से सेक सकते हैं, नहीं तो चिमटा से इस तरीके से सेक सकते हैं। और नॉनस्टिक के पैन जो होता है उस पर नहीं सेकना है, लोहे वाला तवा में सेकना है। तो यहाँ पे हम इसे चिमटे से ही इस तरीके से सेक ले रहे थे। तो चारों स्लाइस को, प्याज का स्लाइस को सेक लेना है इस तरीके से। तो चलिए सेक लिए हैं। सेकने के बाद यहाँ पे आती है बारी तेल की। तो यहाँ पे लेना है तिल की तेल। तेल तिल की तेल में ऐसी प्रोटीन पाई जाती है जो दर्द में बहुत ही कारगर होती है। तो तिल का तेल ही हमें यूज करना है यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे अब हम घुटनों के पास आ गए हैं। हम प्याज को सेक के गरम करके, तो सबसे पहले घुटनों पे हल्दी का लेप लगा लेना है। तो इस तरीके से हल्दी में कोई पानी या तेल नहीं मिला के सूखे हल्दी में इस तरीके से लेप लगा के और प्याज को इस तरीके से घुटनों पर पर गर्मा गर्म प्याज को रख देना है। और रखने के बाद इस तरीके से क्या करना है कि एक कपड़ा ले लेना है सूती कॉटन का, और यहाँ पे कॉटन का कपड़ा को इस तरीके से हम क्या करेंगे कि ऊपर से लपेट देंगे और एक और कपड़ा से हमें यहाँ पे बांध देना है। और ये प्रोसेस को रात में करना है। रात में करके सो जाइएगा, सुबह उठ के देखिएगा जितना भी दर्द वगैरह अकड़न सब ठीक हो जाते हैं। तो ज़्यादातर दोस्तों हम लोग मेडिसिन खा के दर्द को ठीक कर लेते हैं। अगर वो तरीका अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। एक और तरीका बता रहे हैं यहाँ पे, ये भी तरीका प्याज से ही है। यहाँ पे एक प्याज ले लेना है, वही लाल वाला, और इस तरीके से ग्रेट कर लीजिएगा। और ग्रेट करने के बाद हमें क्या करना है कि देखिए क्या क्या सामग्री चाहिए, ये भी बहुत कारगर है दर्द में। तो इस तरीके से ग्रेट कर लिए हैं, कटोरी ले लीजिए और एक छन्नी, छन्नी से इसका जितना भी रस है प्याज वाला उसे निकाल लेना है। तो इस तरीके से सारे रस को हम निकाल लिए हैं चम्मच की मदद से। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे एक और कटोरी हमें लेना है और हमें लेना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर जानते हैं कि हल्दी दर्द हो या सर्दी जुकाम ये सब में बहुत ही कारगर है।
हल्दी, जैसे कि बोलते हैं कि चोट लगता है तो हल्दी चूना चढ़ा लो, ये सब, तो वही हल्दी बिना कोई भी दर्द ठीक नहीं होगा। तो हल्दी और ले लेना है सरसों का तेल। और ये जो प्याज का रस हम निकाले हैं, जितना तेल डाले हैं उसी हिसाब से प्याज का रस डाल देना है। रस डालने के बाद इस तरीके से मिक्स कर लेना है। तो ये मेरा सोल्यूशन बनकर हो गया दर्द वाला तैयार। और इसे क्या करना है कि ऐसे ही नहीं लगाना है, इसे थोड़ा सा गर्म कर लेना है। तो देखिए हम यहाँ पे गर्म कर लिए हैं और जहाँ पे दर्द हुआ हो, घुटनों में या केहनी में, जहाँ पे पे दर्द हो वहाँ पे इस तेल से मालिश करना है। और मालिश कैसे करना है दोस्तों, ये देखिए एकदम से आराम आराम से हल्के हल्के हाथों से करना है। अगर ज़्यादा प्रेस दे के ए, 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 मालिश कीजिएगा तो क्या होगा कि दर्द मेरा और भी बिखर जाएगा और ज़्यादा दर्द करने लगेगा। इसीलिए हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है ताकि दर्द जल्दीबाजी ठीक हो। और ये दिन में दो तीन बार ज़रूर करिएगा, तब जाके आराम मिलेगा दर्द में। ये आजमाया हुआ टिप्स एक बार।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।